साथियों, आज बालांगीर और कंधमाल सहित पूरे Odisha को एक बात पूरी गंभीरता से सोचने की जरूरत है। Odisha में कोयला भी है, धातु भी है, जल भी है, जंगल भी है। फिर क्या कारण है कि इतना समृद्ध Odisha पिछड़ क्यों गया? क्या कारण है कि विकास की दौड़ में ये राज्य पीछे रह गया? दो दशक हो गए, दो दशक। 19-20 साल से यहां किसकी सरकार है? आप बताएंगे मुझे? 19-20 साल से यहां किसकी सरकार है? जरा पूरी ताकत से बताइए, ऐसे नहीं। 19-20 साल से Odisha में किसकी सरकार है? किसकी सरकार है? किसकी सरकार है? उसके पहले यहां नवीन बाबू के पहले किसकी सरकार थी? किसकी सरकार थी? यानी कभी कांग्रेस, कभी नवीन बाबू। और वो बताइए, दिल्ली में मेरे आने से पहले किसकी सरकार थी? अब बताइए भाई और बहनों, असल में कांग्रेस और बीजेडी को गरीबी में अपनी राजनीतिक फसल दिखती है। यही कारण है कि Odisha सहित देश के एक बड़े हिस्से को इतने दशकों तक बदहाली में जीने के लिए मजबूर रखा गया। कांग्रेस के पास पूरा अवसर था, दशकों का समय था कि वो अरे अमीरी गरीबी के बीच की खाई को कम कर सके, लेकिन उसने क्या किया? कांग्रेस ने समाज में ऊंच नीच का ऐसा जहर बोया, विकास में भी ऐसा भेदभाव किया कि देश का एक बहुत बड़ा हिस्सा आगे ही नहीं बढ़ पाया। इसी का फायदा नक्सलवाद और माओवाद फैलाने वाले लोगों ने भी उठाया।
पीढ़ी दर पीढ़ी कांग्रेस गरीबी हटाने के सिर्फ नारे ही देती रही और गरीब तो गरीब रह गया, लेकिन उनके नेता अमीर होते गए। यही वजह है कि आज देश का गरीब ये कहने लगा है, कांग्रेस हटाओ तो गरीबी अपने आप हट जाएगी। अगर गरीबी को हटाने की अगर गरीबी को हटाने की एक बढ़िया से बढ़िया जड़ी बूटी अगर है तो उस जड़ी बूटी का नाम है कांग्रेस हटाओ। कांग्रेस के रहते हुए कभी गरीबी हटी नहीं सकती है, क्योंकि गरीबी उनके राजनीतिक खेल का सबसे बड़ा हथियार है। उस हथियार को कांग्रेस कभी छोड़ना नहीं चाहती और गरीबों को गरीबी से बाहर आने देना नहीं चाहती। साथियों, मैं आपको कांग्रेस की एक और बड़ी साजिश के बारे में बताना चाहता हूं। गरीब हो, किसान हो, दलित हो, आदिवासी हो, पिछड़ा हो, कांग्रेस ने आपको मिलने वाली सहायता छीनने की तैयारी कर ली है। कांग्रेस ऐसी नीतियां देश में लागू करना चाहती है जिससे चौतरफा महंगाई बढ़ेगी, आपकी रसोई का खर्च बढ़ जाएगा, गैस की कीमत बढ़ जाएगी, केरोसिन तेल की कीमत बढ़ जाएगी। कांग्रेस की चली तो राशन की दुकान पर आपको जो सस्ता चावल और गेहूं मिलता है वो भी कई गुना ज्यादा कीमत पर मिलेगा। इतना ही नहीं, अब तो कांग्रेस के नेता खुलेआम देश के करोड़ों लोगों को स्वार्थी बताने लग पड़े हैं। कह रहे हैं कि मध्यम वर्ग स्वार्थी है, मध्यम वर्ग अपना ही सोचता है और इसलिए मध्यम वर्ग पर टैक्स बढ़ाना जरूरी है। ये खुलेआम बोल रहे हैं। क्या मध्यम वर्ग के लोगों की कमर तोड़ करके देश का भला होगा क्या? होगा क्या भला? भाइयों बहनों, क्या गरीब का हक मारने वाले को आप मौका देंगे क्या? क्या ऐसी साजिश कर को, करने को ऐसे लोग इनकी जमानत जब्त कराओगे कि नहीं कराओगे चुनाव में?